हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस सवाल को सॉल्व करेंगे जो कि है y बराबर two under root cot x square. तो दोस्तों इसका हमें अवकलन करना है। देखिए इसका अवकलन करना तो बहुत आसान है, बहुत इजी सवाल है, फिर भी मैं आपके नॉलेज के लिए इसे बता रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा है y बराबर two under root cot x square. अब देखिए हमें यहाँ पर x के सापेक्ष अवकलन करना है, तो इसको हम लिखेंगे कैसे? सबसे पहले लिखिए इसको dy by by d x, उसके बाद बराबर लगाइए। अब यहाँ पर हम इसका अवकलन करेंगे तो यहाँ पर दो जो है ये कांस्टेंट है तो ये बाहर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है under root cot x square, तो देखिए यहाँ पर जो कॉट यक्स स्क्वायर है इतने को पूरे को मान लीजिए यक्स, अगर हम यक्स मान लेंगे तो ये क्या हो जाएगा अंडर रूट यक्स। अब इसका अवकलन क्या होता है, हमेशा याद रखना एक बटा टू अंडर रूट यक्स, ठीक, इसका ये अवकलन होता है। तो इसी तरह से ये इसके स्थान पर यक्स इसको मान लीजिए, तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा एक बटा under root cot x square. देखिए यहाँ पर दो कांस्टेंट है, ये तो बाहर रहेगा, और यहाँ पर देखिए जब इतने का अवकलन करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक बटा टू अंडर रूट यक्स, तो यहाँ पर एक बटा यहाँ पर गुणा होगा एक बटा टू, ऐसे हो जाएगा। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए इसको हमने यक्स माना था, चूंकि ये यक्स नहीं है इसलिए इसका हम फिर से अवकलन करेंगे। अगर ये यहाँ पर सिर्फ यक्स होता तो इसका अवकलन दोबारा ना होता, ऐसे होता तो इसका दोबारा अवकलन ना होता, लेकिन अगर इसके स्थान पर अगर हम कुछ मान रहे हैं तो उसका अवकलन हम फिर से करेंगे। तो देखिए इसको इसका अवकलन अगर हम फिर से करेंगे तो cot x square, cot x square का हम फिर से अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का होगा कॉसेक स्क्वायर, और यहाँ पर जो लिखा है उसको लिखिए। अब देखिए यहाँ पर यक्स स्क्वायर है, अब यक्स स्क्वायर का फिर से अवकलन होगा। देखिए हम आपको डायरेक्ट करके बता रहे हैं, तो देखिए यक्स स्क्वायर का फिर से अवकलन होगा तो यहाँ पर देखिए यक्स स्क्वायर का अवकलन जो होगा वो टू यक्स हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर देखिए दो से तो दो ये कट जाएगा। अब यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा माइनस, और यहाँ पर क्या है कॉसेक स्क्वायर यक्स स्क्वायर, और यहाँ पर क्या है दो यक्स है, ठीक। और यहाँ पर पूरे का बटा लगाइए, यहाँ पर क्या बचा है, यहाँ पर बचा है कॉट इस सॉरी यहाँ पर स्क्वायर नहीं है, कॉट यक्स स्क्वायर है, ये है। अब देखिए यहाँ पर ये आपका हो जाएगा dy by D x. अगर आप चाहो तो इसको इतना ही सॉल्व करके छोड़ सकते हो, ये भी आपका आंसर है। अगर आप इसको और आगे सॉल्व करोगे तो ये देखिए इसको साइन कॉस में इसको तोड़िए तो यहाँ पर देखिए कॉसेक के स्थान पर क्या होता है, एक बटा साइन थीटा होता है। तो यहाँ पर अगर हम इसका मान रखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस, यहाँ पर कॉसेक का मान रखेंगे तो ये जाएगा एक बटा साइन स्क्वायर यक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा कॉसेक स्क्वायर, ठीक। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर टू यक्स लिखा है, टू यक्स लिखिए पूरे का बटा यहाँ पर कॉट स्क्वायर, तो देखिए कॉट के स्थान पर क्या होता है, कॉस बटा साइन थीटा, तो यहाँ पर अंडर रूट लगाइए, यहाँ पर क्या हो जाएगा कॉस यक्स स्क्वायर बटा साइन यक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आप क्या करोगे आप, अब यहाँ पर सबसे पहले देखिए यहाँ पर देखिए साइन स्क्वायर यक्स स्क्वायर, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर साइन यक्स स्क्वायर जो है वो दो बार लिखा हुआ है, ऐसे sine x square into sine x square, ये देखिए। तो इसको हम स्क्वायर, तो इसको अगर हम यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बटा sine x square into sine x square, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पर माइनस लगा है, माइनस लगा दीजिए, यहाँ पर दो यक्स है बटा, इसको अगर हम इसको, अब देखिए इसको कैसे लिखोगे, इसको ऐसे लिख दीजिए कॉस यक्स स्क्वायर बटा कॉस साइन यक्स स्क्वायर, ठीक। अब देखिए यहाँ पर इसको हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ एक को बदलिए बाकी ना बदलिए ताकि ये कट जाए साइन से साइन। देखिए इसको काटेंगे कैसे, यहाँ पर ऊपर सिर्फ कितना है, दो यक्स है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए इसको हम बना सकते हैं under root sine x square का साइन यक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ऐसे बना सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा, तो इसलिए इसको हम ऐसे बना सकते हैं इंटू साइन यक्स। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा है under root cos x square बटा under root sine x square. तो देखिए इससे एक कट जाएगा तो यहाँ पर सिर्फ इतना बचेगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो देखिए सिर्फ आपका इतना बचा था, ठीक, सॉल्व करने पर। अब देखिए अब आगे इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, देखिए इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आप इसको क्या करिए, यहाँ पर इसको और इसको एक साथ लिखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का दो एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर जो साइन एक्स स्क्वायर है इसको ऐसे लिखिए, और यहाँ पर देखिए ये भी अंडर रूट में, ये भी अंडर रूट में, तो इसको एक साथ कर लीजिए। तो यहाँ पर इसको इसको जब गुणा करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अंदर हो जाएगा sine x square into cos cos x square, ऐसे हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर अगर हम दो से ऊपर नीचे गुणा कर दें तो देखिए दो से ऊपर नीचे गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखिए two sine x into cos x ये हो जाएगा। तो इसका सूत्र क्या होता है, साइन टू यक्स हो जाता है। तो यहाँ पर इसके स्थान पर हो जाएगा साइन टू यक्स। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर लिखिए माइनस टू एक्स बटा हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा साइन यक्स स्क्वायर। उसके बाद यहाँ पर इसके स्थान पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर हो जाएगा under root sine two x square, ये हो जाएगा। अब देखिए और यहाँ पर नीचे क्या बचेगा, यहाँ पर ये दो बचेगा तो यहाँ पर ये रूट दो हो जाएगा। अब देखिए ये भिन्न के नीचे भिन्न है तो ये पलट जाएगा, ये सबसे ऊपर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो सवाल का आंसर हो जाएगा वो आ चुका है। अब देखिए इसको कैसे करोगे, यहाँ पर लिखिए टू एक्स, ये सबसे ऊपर हो जाएगा तो यहाँ पर अंडर रूट टू लग जाएगा और यहाँ पर बटा और यहाँ पर क्या हो जाएगा साइन यक्स स्क्वायर और यहाँ पर under root sine two x square, ये आपका आंसर हो जाएगा। हालांकि अगर आप चाहो तो इसको इतना सॉल्व न करने के बजाय आप कॉसेक स्क्वायर जहाँ पर आया था यहाँ तक सॉल्व करके ही आप छोड़ सकते हो। अगर आप और आगे सॉल्व करना चाहते हो तो आप ऐसे सॉल्व कर सकते हो। आई होप फ्रेंड्स आपको सवाल समझ में आ गया होगा। अगर आपको कहीं पर डाउट हो तो आप इसे दोबारा भी देख सकते हो। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो आप लोग लाइक और कमेंट ज़रूर करें और कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जिसका सबसे अच्छा कमेंट होता है उसको हम अपने कम्युनिटी में डाल देते हैं। तो आप लोग भी कमेंट करना ना भूलिएगा। So thanks for watching and see you again in next video.